नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में।
जब से मैंने अपने चैनल पर ai voice इस्तेमाल करना शुरू किया है, तभी से हर वीडियो पर आप लोगों का एक कमेंट ज़रूर आता है।
कि मैं अपनी वॉइस किस ऐप या सॉफ्टवेयर से जनरेट करता हूँ, तो इसके ऊपर मैं एक डिटेल में वीडियो बनाऊं।
तो आप लोगों के अनुरोध को मानते हुए आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि मैं अपनी ai voice किस तरह से जनरेट करता हूं। और यही नहीं, इस वीडियो में आपने अभी तक जितनी भी वॉइसेस सुनी हैं वह सभी वॉइसेस उसी ai टूल से जनरेट की गई है जिससे मैं अपनी ai voice जनरेट करता हूं। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपनी ai voice जनरेट करने के लिए मैं जिस ai टूल का इस्तेमाल करता हूं उसका नाम है फिलिकी ai। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए लिंक पर क्लिक करने के बाद आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहां स्टार्ट फॉर फ्री पर क्लिक करना है और फिलिकी ai पर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। फिलिकी ai पर आप सिर्फ ai voice ही जनरेट नहीं कर सकते, बल्कि आप इस पर ai वीडियो भी बना सकते हैं। लेकिन आज की वीडियो में हम सिर्फ ai voice जनरेट करने के बारे में बात करेंगे। अगर आपको फिलिकी पर ai वीडियो भी बनाना सीखना है तो इसके लिए मैं ऑलरेडी एक डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूं, जिसे आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। अब आते हैं अपने मेन टॉपिक पर। अपनी ai voice जनरेट करने के लिए हम यहाँ न्यू फाइल पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ये तीन ऑप्शंस आ गए हैं, वीडियो, ऑडियो, डिजाइन। हमें बीच वाले ऑडियो पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे ऑप्शन है फाइल नेम, यहाँ पर आपको अपनी फाइल का कुछ भी नाम दे देना है। तो अभी मैं यहाँ पर अपनी फाइल को एक नाम दे देता हूँ। उसके बाद नीचे ऑप्शन है लैंग्वेज। लैंग्वेज पर क्लिक करेंगे तो यहाँ हमारे सामने लैंग्वेज ओपन हो जाएगी। अब आपको अपनी ai voice जिस लैंग्वेज में जनरेट करनी है आप उसे यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। क्योंकि अभी मैं आपको अपनी वॉइस जनरेट करने के बारे में बता रहा हूं तो मैं यहां से हिंदी सेलेक्ट करता हूं। उसके बाद नीचे ऑप्शन है स्टार्ट विद, यहां ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहां से स्क्रिप्ट एम्प्टी फाइल को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। यहां कुछ देर प्रोसेसिंग चलेगी। प्रोसेसिंग कंप्लीट होने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। अब यहां पर आपको कर्सर बिलिंग करता हुआ दिखाई दे रहा है। यहां पर हमें अपनी स्क्रिप्ट को पेस्ट करना है। तो अभी मैं अपनी स्क्रिप्ट को यहां पर पेस्ट करता हूं या कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब हमारी स्क्रिप्ट यहां पर पेस्ट हो चुकी है। जितनी लंबी आपकी स्क्रिप्ट होगी उतने ही सीन आपकी स्क्रिप्ट में आपके यहां पर दिखाई देंगे। जैसे कि अभी यहां पर दिखाई दे रहे हैं सीन वन, सीन टू। इसी तरह से आपकी स्क्रिप्ट में भी आपको यहां पर सीन दिखाई देंगे। अब हमें यहां पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है वॉइस ओवर, उसके नीचे एक नाम दिखाई दे रहा है सवरा, इस पर हमें क्लिक करना है। उसके बाद हमारे सामने यहां वॉइस सिलेक्शन का ऑप्शन खुल जाएगा। अब नीचे हमें यहां पर अलग-अलग नाम की वॉइस दिखाई दे रही है, जिन्हें आप यहां से सिलेक्ट करके अलग-अलग वॉइस ओवर जनरेट कर सकते हैं। ऊपर एक ऑप्शन है जेंडर का, यहां ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे तो यहां पर ऑप्शन आता है मेल फीमेल, तो यहाँ से आप अपनी वॉइस के जेंडर को सिलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि अभी मैं यहाँ पर मेल वॉइस को जनरेट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ से मेल को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो अब हमारे सामने यहाँ पर सिर्फ मेल वॉइसेस शो हो रही है। हर वॉइस के सामने आपको स्पीकर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। स्पीकर पर क्लिक करके आप उस वॉइस को यहाँ से सुन सकते हैं। मैं जिस वॉइस को इस्तेमाल करता हूँ उस वॉइस का नाम है आयुष, जो पहले नंबर पर आपको दिखाई दे रही है। तो मैं आयुष पर क्लिक करता हूं। हमारी वॉइस यहां सेलेक्ट हो गई है। उसके बाद सबसे नीचे आएंगे, यहां पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है अप्लाई टू ऑल सीन्स। तो यहां हम इस बॉक्स में टिक कर देंगे। यहां अप्लाई टू ऑल सीन्स पर टिक करना जरूरी है। अगर आप इस बॉक्स पर टिक नहीं करेंगे तो आपकी सिलेक्टेड वॉइस सभी सीन्स पर अप्लाई नहीं होगी। उसके बाद नीचे सिलेक्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है प्रीव्यू का, इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं यहां पर प्रोसेसिंग होना शुरू हो जाती है। जैसे ही प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाएगी हमारी स्क्रिप्ट यहां वॉइस में कन्वर्ट हो जाएगी। अब हमारी वॉइस जनरेट हो चुकी है। यहां प्ले पर क्लिक करके आप इसे सुन सकते हैं। अमू, एक चप्पल बेचने वाला झुका हुआ बूढ़ा आदमी शाम ढलने के वक्त पुराने रेलवे स्टेशन पर बैठा था। उसके सामने फैली भीड़ में से आते जाते। अब अपनी वॉइस को डाउनलोड करने के लिए ऊपर ऑप्शन है डाउनलोड का, डाउनलोड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ ऑप्शन आता है फॉर्मेट का, यहाँ ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप फॉर्मेट सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप अपनी ऑडियो को MP3 में डाउनलोड करना चाहते हैं या वेव में डाउनलोड करना चाहते हैं। तो यहाँ से मैं MP3 को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद स्टार्ट एक्सपोर्ट पर क्लिक करेंगे, फिर स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर कुछ देर प्रोसेसिंग चलेगी। जैसे ही प्रोसेसिंग यहाँ कंप्लीट हो जाएगी हमारी ऑडियो यहाँ डाउनलोड होने के लिए रेडी हो जाएगी। साथ ही साथ जिस ईमेल आईडी से आपने अपना अकाउंट यहाँ पर क्रिएट किया है आपकी उस ईमेल आईडी पर भी डाउनलोड लिंक पहुंच जाएगा। आप अपनी ईमेल आईडी से भी अपनी ऑडियो को डाउनलोड कर सकते हैं। अब अपनी ऑडियो को डाउनलोड करने के लिए यहाँ डाउनलोड फाइल पर क्लिक करेंगे तो हमारी ऑडियो हमारे मोबाइल या कंप्यूटर की गैलरी में सेव हो जाएगी। एक बार हम अपनी ऑडियो को यहाँ पर प्ले करके देख लेते हैं। आमू, एक चप्पल बेचने वाला झुका हुआ बूढ़ा आदमी शाम ढलने के वक्त पुराने रेलवे स्टेशन पर बैठा था। उसके सामने फैली भीड़ में से आते जाते लोगों को वो निहार रहा था। अभी आपको इस ऑडियो में और मेरी वीडियो की ऑडियो में कुछ डिफरेंस नजर आ रहा होगा, क्योंकि फिलिकी AI से अपनी ऑडियो जनरेट करने के बाद मैं अपनी वॉइस को ऑडेसिटी में एडिट भी करता हूं। तो इसके लिए हम चलते हैं ऑडेसिटी में। ऑडेसिटी एक फ्री सॉफ्टवेयर है जिससे आप अपनी वॉइस को बहुत ही अच्छी क्वालिटी में एडिट कर सकते हैं।
अब ऑडेसिटी में हम अपनी ऑडियो को इंपोर्ट कर लेते हैं। अपनी ऑडियो को इंपोर्ट करने के बाद हम यहाँ से अपनी ऑडियो को सिलेक्ट करेंगे। इसके लिए या तो आप अपनी ऑडियो पर दो बार माउस से क्लिक करें या फिर कंट्रोल ए प्रेस करें तो आपकी ऑडियो यहाँ पर इस तरह सेलेक्ट हो जाएगी। उसके बाद ऊपर ऑप्शन है इफेक्ट का, इफेक्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद वॉल्यूम और कंप्रेशन में आएंगे और यहाँ लिमिटर पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अप्लाई पर क्लिक करेंगे। के बाद वापस इफेक्ट पर आएंगे, इस बार ईक्यू एंड फिल्टर पर आएंगे और यहाँ लो पास फिल्टर पर क्लिक करेंगे, अप्लाई पर क्लिक करेंगे। मैं ऑडेसिटी में अपनी ऑडियो पर ये दोनों फिल्टर को अप्लाई करता हूं। तो अगर आप भी मेरे जैसी ही वॉइस क्रिएट करना चाहते हैं तो आप इन दोनों फिल्टर को इस्तेमाल कर सकते हैं। फिल्टर अप्लाई करने के बाद अब हमें अपनी ऑडियो को यहां से डाउनलोड कर लेना है। इसके लिए फाइल पर आएंगे, एक्सपोर्ट ऑडियो पर क्लिक करेंगे, यहां एक्सपोर्ट पर क्लिक करेंगे और हमारी ऑडियो हमारे कंप्यूटर की गैलरी में सेव हो जाएगी। अब बात करते हैं कि फिलिकी में आप इस वॉइस को फ्री में जनरेट कर सकते हैं या नहीं। तो इसके लिए हम फिलिकी के प्राइस पेज पर आते हैं तो हमें यहाँ पर तीन प्लान देखने को मिल रहे हैं। पहला है फ्री, दूसरा है स्टैंडर्ड, तीसरा है प्रीमियम। फ्री प्लान में आपको हर महीने फाइव मिनट का क्रेडिट मिलता है, जिससे आप फ्री में फाइव मिनट की अपनी वॉइस जनरेट कर सकते हैं। और साथ ही यहां पर लिखा है लिमिटेड वॉइसेस। तो मुझे लगता है मैं जिस वॉइस को इस्तेमाल करता हूं वह अल्ट्रा वॉइस है, यानी कि पेड वॉइस है। वह आप फ्री में इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे क्योंकि मैंने भी इसका प्रीमियम प्लान परचेज किया हुआ है। अगर आपको यह सूटेबल लगता है तो आप भी इसका प्लान परचेज कर सकते हैं और इसकी सभी अल्ट्रा वॉइसेस को इस्तेमाल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं अगली वीडियो में।